Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. आपके छोटे से बेबी का नोज बहुत जल्दी स्टफी हो जाता है। कई बार ये कोल्ड की वजह से होता है, कई बार ये जनरल ड्राइनेस की वजह से होता है। तो बेबी का जब नोज स्टफी हो जाता है ना, तो बेबी ठीक से ब्रीद नहीं कर पाता या फिर उसको बहुत छींकें आती हैं एंड एज अ पेरेंट आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है इसको क्लियर करना। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी 10 सिंपल टिप्स जिससे आप घर पे ही बेबी का ये Stuffy Nose प्रॉब्लम क्लियर कर सकते हैं और बेबी को आराम से सोने दे सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल का पेरेंटिंग कंटेंट हमारी वेबसाइट पे भी अवेलेबल है, that too in English. So our website name is W W W dot momcomindia dot info. जाके वहाँ पे विजिट कीजिए और बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स पेरेंटिंग पे पढ़िए। Now let's get started. So guys, सबसे आसान तरीका होता है नेजो क्लियर, जिसको ये सलाइन ड्रॉप्स भी बोला जाता है। ये नॉन मेडिकेटेड ड्रॉप्स होते हैं। न्यूबॉर्न बेबी डे वन से आप इन ड्रॉप्स को यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। एक एक ड्रॉप बच्चे के दोनों नॉस्ट्रल में आप डालेंगे तो डालते ही जो म्यूकस होता है वो थिन हो जाता है। थिन होने के साथ ही नोज का पैसेज बिल्कुल क्लियर हो जाता है। बट बहुत ही सस्ता और बहुत ईजीली केमिस्ट पे भी मिल जाता है, तो ये आपके पास हमेशा होना चाहिए जिससे बच्चे का एकदम से नाक खुल जाता है। दूसरा तरीका होता है 10 से 15 मिनट बच्चे को लेके एक स्टीम बाथरूम में खड़े हो जाइए। तो जैसे आपने गर्म पानी का शावर चलाया, जब वो पानी सरफेस पे पड़ता है तो एक भाप उठती है, तो आप बच्चे के साथ बाथरूम के अंदर जाइए, दरवाज़ा बंद कीजिए और शावर से थोड़ा दूर, ताकि बच्चे के ऊपर गर्म पानी ना आए। आप बस वहाँ पे खड़े रहिए, बच्चे को प्यार करते रहिए, उसको गोद में लेके खड़े रहिए। 10 मिनट आप वहाँ रहेंगे, आप देखेंगे आपका भी और बच्चे का भी नाक पूरा खुल गया है। तीसरा, बच्चे को एक वार्म बाथ दीजिए, यानी गुनगुने पानी से जब हम बच्चे को बाथ देते हैं, उसके सर पे पानी डालते हैं, तो जितने भी साइनसेस होते हैं बच्चे के और जितने भी पैसेजेस होते हैं वो सारे खुल जाते हैं। जो म्यूकस होता है वो थिन होके बाहर निकल जाता है। आप कभी भी नोट करेंगे जब हमें जुकाम भी होता है और हम गर्म पानी के नीचे खड़े हो जाते हैं तो वो जो सारा म्यूकस होता है वो उसी टाइम साथ साथ निकलना स्टार्ट हो जाता है और बहुत ईजी हो जाता है नेजल पैसेज को क्लियर करना। तो ऐसे ही आप बच्चे को एक बहुत जेंटल वार्म बाथ दे सकते हैं। चौथा, यूकेलिप्टस ऑयल। यूकेलिप्टस ऑयल आपको डायरेक्टली बच्चे के ऊपर या बच्चे के कपड़ों पे नहीं लगाना है। बच्चा जहाँ पे सो रहा है आप उसे थोड़ा सा दूर, उसकी जो भी बेडिंग है वहाँ पे आप एक एक ड्रॉप लगा दीजिए। उसकी जो स्मेल है उससे बच्चे का नाक बहुत अच्छे से खुलता है और वो बहुत अच्छे से ब्रीथ कर पाता है। जस्ट मेक श्योर कि बच्चे का हाथ उस ऑयल पे ना लग जाए, तो थोड़ा दूर जैसे आप पिल्लो पे लगा सकते हैं जिससे बच्चे को स्मेल आती रहेगी। अगला है अनियन। ये मैंने अपने बच्चों के साथ खुद ट्राई किया हुआ है। अनियन की एक अजीब सी स्मेल होती है, बट जब कोल्ड होता है ना तो आप अगर अनियन का एक पीस स्लाइस करके बच्चे के सर के पास रख देते हैं तो उसकी स्मेल से भी नाक खुल जाता है। तो आपको बहुत देर के लिए नहीं रखना है कि बच्चा इरिटेट हो जाए, 10-15 मिनट के लिए आप रख दीजिए, तो वो जब बच्चा इनहेल करता है उस स्मेल को तो उसका नाक खुल जाता है। इसी तरीके से एक होम रेमेडी होती है अजवाइन की पोटली। आप अजवाइन को रोस्ट कर सकते हैं तवे पे, उसके बाद एक बहुत ही सॉफ्ट मसलिन क्लॉथ लेके उसकी पोटली बना के बच्चे के नाक के पास रख दीजिए।
इसको भी इनहेल करने से बच्चे का नाक खुलता है। इनफैक्ट जब आप तवे पे अजवाइन को रोस्ट कर रहे हैं उस टाइम पे आप नोट करेंगे कि किचन में एक ऐसी स्मेल आती है जिसको आप खुद ही ब्रीथ कर रहे होगे तो आपका नाक खुलेगा। तो उस टाइम पे भी आप बच्चे को गोदी में लेके किचन में जा सकते हैं, गैस से दूर रखना है आपको, इतने डिस्टेंस पे रखिए कि आप भी कंफर्टेबल ब्रीथ कर पा रहे हैं, बच्चा भी कंफर्टेबल ब्रीथ कर रहा है, तो उसकी स्मेल से भी बच्चे का बहुत जल्दी Stuffy Nose क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट है बल्ब सिरिंज। अब ये मैंने अपने बच्चों पे तो कभी यूज़ नहीं किया, बट अगर आप में हिम्मत है तो बल्ब सिरिंज एक बहुत ही पॉपुलर तरीका है नोज़ को क्लियर करने का। आप सबसे पहले बच्चे के नाक में नेजो क्लियर के एक एक ड्रॉप डाल दीजिए, उसके बाद बल्ब सिरिंज लीजिए और जो म्यूकस है उसको स्टफ आउट कर लीजिए या पुल आउट कर लीजिए, तो उससे आराम से म्यूकस क्लियर हो जाता है। आपको कोई अपना हाथ या कोई भी ऐसी चीज़ बच्चे के नाक के अंदर नहीं डालनी है जो नाक को जाके डैमेज कर दे। एंड then गाइस क्राइंग, रोने से भी बच्चों का नाक खुलता है। तो अगर आपके बच्चे रो रहे हैं, स्पेशली जब उनका नोज़ बहुत स्टफी है या उन्हें कोल्ड है, तो थोड़ा उन्हें रोने दीजिए, उनको बहुत ही आराम मिलता है। सारा नेज़ल पैसेज जो है वो काफ़ी क्लियर हो जाता है जब बच्चे रोते हैं, बिकॉज म्यूकस जो है वो थिन हो जाता है और आराम से निकल जाता है। So sometimes it's okay for babies to cry. Next मैं आपको सजेस्ट करूंगी ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराइए, स्पेशली अगर बच्चों को कोल्ड होता है, मतलब उन्होंने कोई वायरल कैच किया है, तो जब बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है तो मदर के मिल्क के थ्रू उस वायरल की एंटीबॉडी बच्चे के अंदर जाती है, जिससे वो जल्दी रिकवर कर पाता है। साथ ही जब बच्चे ब्रेस्ट फीड करते हैं तो जिस तरीके की उनकी सकिंग मूवमेंट होती है उससे भी उनके जितने भी साइनसेस और जितने भी पैसेजेस होते हैं वो सारे खुल जाते हैं, तो दैट ऑल्सो हेल्प्स। टिपिकली क्या होता है, जब बच्चे को कोल्ड है तो फिर उसको ब्रेस्ट फीडिंग करना मुश्किल होता है, तो सबसे अच्छा तरीका होता है पहले बच्चे के आपने नेजो क्लियर डाल दिया एक एक ड्रॉप, और 15 मिनट के बाद आपने उसे ब्रेस्ट फीड कराया तो बच्चे का नाक खुला होगा, वो ब्रेस्ट फीड आराम से करेगा, ब्रेस्ट मिल्क जाएगा, उसको एंटीबॉडी मिलेगी और बच्चा ठीक भी जल्दी हो जाएगा। लास्ट में आपको ये सजेस्ट करूंगी कि जब बच्चे को कोल्ड हुआ होता है या नोज़ बहुत ज़्यादा स्टफी है या ब्रीदिंग प्रॉब्लम है तो उसके हेड को थोड़ा सा एलिवेटेड रखिए। हेड को एलिवेट रखने के लिए आप बच्चे का पिलो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा 6 से 7 महीने तक की एज ग्रुप में है तो आप Plumbunny का ये मस्टर्ड सीड्स पिलो यूज़ कर सकते हैं, ये भी थोड़ा एलिवेट कर देता है। और अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है तो Plumbunny का ही ये टॉडलर पिलो आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे बहुत अच्छा हेड एलिवेशन मिलता है। मैं अपनी डॉटर के लिए इसको हमेशा यूज़ करती हूँ, इनफैक्ट ट्रैवल में भी कैरी करती हूँ। तो एक हेड एलिवेशन मिलता है ना तो बच्चे और आराम से सो पाते हैं, उनकी ब्रीदिंग जो है वो काफ़ी क्लियर हो जाती है, पैसेज एकदम क्लीन हो जाता है। तो इन टिप्स को फॉलो कीजिए, बच्चे के नोज़ को हमेशा क्लियर रखिए, चाहे कोल्ड है चाहे नहीं है, नोज़ को स्टफी मत रहने दीजिए। इससे बच्चे आराम से ब्रीथ करेंगे, आराम से सोएंगे और खुश रहेंगे। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए। हमारे चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट है, आपको बहुत मदद मिलेगी अपनी पेरेंटिंग जर्नी में, और हमारी वेबसाइट को ज़रूर चेकआउट कीजिए। Thank you, bye bye.